प्रश्न नंबर 226, पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम है। पवित्र शब्द है हमारे पास, इसमें जो संधि है वो कौन सी संधि है उसका नाम हमें बताना है। यण संधि, गुण संधि, अयादि संधि या फिर वृद्धि संधि। तो यहाँ पर है हमारे अयादि संधि पवित्र। तो आप देखेंगे कि इसमें अयादि संधि है। अगर आपको संधि से संबंधित grammar के रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं आते हैं समझ में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए इसके लिए एक कंप्लीट video बना कर लाएंगे जिससे कि आप इसे अच्छी तरीके से समझ सकें। तो हम देखेंगे कि पवित्र में जो है यहाँ पर अयादि संधि है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 227, इत्यादि का सही संधि विच्छेद, संधि विच्छेद करना है अब हमें हमें बताना है। तो इत्यादि शब्द है हमारे पास और इसका संधि विच्छेद करना है। इत यादि, इति यादि, इत आदि, इति आदि। तो जो इसका सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, इति आदि। तो यहाँ जो इसका संधि विच्छेद है वो होगा इति और आदि। प्रश्न नंबर 228, निरर्थक का सही संधि विच्छेद है। निरर्थक शब्द है हमारे पास और इसका हमें जो संधि विच्छेद है वो बताना है। इस शब्द का जो सही तरीके से संधि विच्छेद किया गया, विच्छेद हमें मालूम है, आपके पास ये एक शब्द है, इसमें दो शब्द जो है प्रयोग किए गए हैं, उसको अलग करना है, तो उस अलग करने की प्रक्रिया को विच्छेद कहते हैं। तो संधि विच्छेद हमें सही जो हुआ है वो बताना है। निरर्थक, निरह अर्थक, निह अर्थक, निरा अर्थक। तो जो सही ऑप्शन है वो है निह अर्थक, ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पर निह अर्थक जो है वो निरर्थक का सही संधि विच्छेद हो जाएगा। प्रश्न नंबर दो सौ उनतीस, निराशा का सही संधि विच्छेद है। अब यहाँ पर निराशा शब्द का हमें संधि विच्छेद बताना है। निरा जमा आशा, निर आशा, निह आशा, निरह आशा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही है, निह आशा। यहाँ पर इसका जो सही संधि विच्छेद है वो होगा। प्रश्न नंबर 230, 230 महोष्ण का संधि विच्छेद बताना है। तो महोष्ण का संधि विच्छेद जो सही है वो बताना है। महु उष्ण, महा उष्ण, महो उष्ण, महा उष्ण। तो जो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका सही संधि विच्छेद होगा। महोष्ण में से महा और उष्ण, ये दो प्रॉपर शब्द हैं जो जुड़कर हमें एक संधि का उदाहरण बनाकर पेश करता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 231, सन्मति का संधि विच्छेद बताना है। तो सन्मति ये एक वर्ड है, इसका हमें संधि विच्छेद बताना है। जो प्रॉपर संधि विच्छेद है इसका वो क्या है? सममति, सन्मति, सदमति, सतमति। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही है। सतमति जो है वो सन्मति यहाँ पर इसका सही संधि विच्छेद है। प्रश्न नंबर 232, परोपकार परोपकार में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है। परोपकार शब्द है हमारे पास, यहाँ पर इसमें जो संधि है उसका नाम बताना है। विसर्ग, गुण, वृद्धि या फिर यण। तो यहाँ पर गुण संधि है, जो कि बहुत ही इजी है, सभी को मालूम होता है गुण संधि किस प्रकार इसमें होगा। तो परोपकार में क्या है, गुण संधि है। प्रश्न नंबर 233, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वो स्वर संधि का उदाहरण है? स्वर संधि के अंतर्गत जो शब्द आता है यहाँ पर वो हमें बताना है। अधोगति, उच्चारण, दिग्गज या मनवंतर। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका सही होगा, जो स्वर संधि के अंतर्गत आएगा। प्रश्न नंबर 234, निश्चल का सही संधि विच्छेद बताना है। निचल, निश्चल, निश्चल, निश्चल। तो ऑप्शन नंबर डी हम सभी को मालूम है, बहुत जो है ये एक अच्छा उदाहरण है, यूजुअली मिल जाते हैं। तो निश्चल जो है इसका सही संधि विच्छेद होगा। प्रश्न नंबर 235, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विसर्ग संधि है? उज्जवल, निश्चल, राजेंद्र। अब विसर्ग संधि सभी को मालूम है, इस तरीके से शब्द के साथ जो लगा रहता है विसर्ग संधि, तो वो हमें बताना है इनमें से कौन से शब्दों में है। ऑप्शन नंबर डी दुर्गम। तो हमारे पास जो शब्द हैं, जब आप इसका संधि विच्छेद करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो निश्चल शब्द है, अभी हमने प्रश्न नंबर 234 में ही पढ़ा है। अब इन सब की जब आप संधि विच्छेद करेंगे, इन सब का संधि चेक करेंगे तो आपको विसर्ग इसमें नहीं मिलेगा, तो जो कि विसर्ग संधि का उदाहरण नहीं बन पाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है निश्चल, निश्चल, तो वो इसमें विसर्ग है, जिसकी वजह से ये विसर्ग संधि का उदाहरण बन जाएगा। प्रश्न नंबर 236, सप्तर्षि का सही संधि विच्छेद क्या है? अब ये हमारे पास ये शब्द है, इसका संधि विच्छेद बताना है। सप्तर ऋषि, सप्तह ऋषि, सप्त ऋषि या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी सप्त ऋषि इसका जो है सही संधि विच्छेद, बहुत इजी भी है, इसका संधि विच्छेद तो करने में कोई डाउट ही नहीं रहता है। प्रश्न नंबर 237, स्वागत में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। तो स्वागत शब्द है हमारे पास, इसमें जो संधि है वो बताना है। व्यंजन, यण, दीर्घ, वृद्धि। जब दो शब्द हमारे जुड़ रहे होते हैं तो जब हमारे उसमें स्वर से जुड़ रहा है, व्यंजन से जुड़ रहा है, तो उस हिसाब से जो है उसे स्वर संधि, व्यंजन संधि बोला जाता है। तो ये भी जानते हैं आप, दीर्घ संधि बहुत ईजी है, यण संधि भी हमने आ, हम जानते हैं कितना ईजी है। तो संधि को आप एक बार आराम से समझेंगे, संधि बहुत आसान सा एक व्याकरणिक नियम है, बिल्कुल भी इसमें आपको समस्या नहीं आएगी अगर आप एक बार, हाँ थोड़ा सा ये जो व्याकरणिक नियम है थोड़ा वास्ट है, बड़ा है, तो ज़्यादा नियम है इसमें, बहुत सारे नियम याद करने पड़ जाते हैं जिसकी वजह से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन बहुत इजी भी है। अगर आप एक बार समझ के दो से तीन बार प्रैक्टिस कर ले तो आपका ये चीज़ जो है पक्की हो सकती है। अभी हमें स्वागत में जो है प्रयुक्त इसकी जो संधि है वो बतानी है, तो ऑप्शन नंबर बी यण संधि जो है इसमें शामिल है। प्रश्न नंबर 238, दिगंबर में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। तो दिगंबर शब्द है हमारे पास, इसका जो इसमें संधि है वो बतानी है और साथ ही आप प्रैक्टिस करने के लिए इसका संधि विच्छेद भी करके देखें जिससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो सकती है। तो दिगंबर ये हमारी संधि विच्छेद है। अब हमें इसमें संधि बतानी है, व्यंजन, स्वर, विसर्ग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये है व्यंजन संधि। तो आप देखेंगे कि इसमें कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है। अब आपको यहाँ पे हमने दे दिया है इसका विच्छेद। अब जिस तरीके से जुड़ाव हो रहा है, किस बेसिस पे इस पर व्यंजन संधि है, आप इसे चेक करें, इसे आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी और आप और भी बेहतरीन संधि के लिए होते जाएंगे। प्रश्न नंबर दो सौ उनतालीस देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें स्वर संधि है? अतएव, रजनीश, तपोगुण, सदाचार। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसमें स्वर संधि में शामिल होगा। तो दो सौ उनतालीस का ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। दो सौ चालीस, प्रत्युपकार का सही संधि विच्छेद बताना है। अब हमारे पास प्रत्युपकार शब्द है, इसका सही संधि विच्छेद बताना है। प्रत उपकार, प्रति उपकार, प्रति उपकार, प्रति उप, अपकार। तो आप इसमें फर्क देखें, उपकार और अपकार। बच्चे बहुत बार जल्दी जल्दी में प्रति देख लेंगे, कहेंगे बहुत यही सही ऑप्शन है। आपको प्रॉपर फोकस होकर सही उत्तर देखना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होगा, प्रति उपकार। ये दो शब्दों से इसकी संधि हुई है और जिससे ये एक शब्द बना है। प्रश्न नंबर 241, यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है। स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होगा, ये विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर 242, निम्नलिखित में एक शब्द संधि की दृष्टि से अशुद्ध है, उस शब्द का चयन कीजिए। संधि की दृष्टि से एक शब्द जो है अशुद्ध है, वो कौन सा है, हमें वो सिलेक्ट करना है। तथैव, तथापि, तदाकार, तदोपरांत। तो तदोपरांत जो है वो संधि की दृष्टि से अशुद्ध है। प्रश्न नंबर दो सौ तिरालीस, अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि है? तो अभ्युदय हमारे पास एक शब्द है, इसमें कौन सी संधि है? संधि विच्छेद कीजिए, आप चेक कीजिए। इससे आप पहले आपको नहीं समझ में आ रहा, आप संधि विच्छेद करें, फिर उसके बाद देखें कि किस तरीके से ये जुड़कर बना है और उसकी संधि को पहचानने की कोशिश करें। और कोशिश करने के बाद आप बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं इसमें कौन सी संधि है, गुण, अयादि, यण या फिर दीर्घ। तो अभ्युदय में यण संधि, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही उत्तर है। प्रश्न नंबर दो सौ चौवालीस, स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, पाँच या फिर सात। तो स्वर संधि जो है उसके पाँच भेद होते हैं। प्रश्न नंबर 245, स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है? वागीश, दिगंबर, रत्नाकर, दुष्कर्म। तो रत्नाकर जो है वो स्वर संधि का एक उदाहरण है। कैसे है? आप इसकी संधि विच्छेद करें। संधि विच्छेद जब करेंगे तो आपको दो शब्द दिखेंगे जिसमें आप देखेंगे कि जुड़ाव किस बेसिस पर हो रहा है, तो आपको ये पता लगेगा कि ये स्वर संधि है या व्यंजन संधि है। ये बातें क्लियर हो जाएँगी। प्रश्न नंबर 246, व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है? यानी कि व्यर्थ ये जो शब्द है इसमें वर्णों की संधि हुई है, जुड़ा हुआ है, तो वो कौन से वर्ण है जिसकी संधि हुई है? ई और अ, ई और उ, ई और ए, ई या फिर अ। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही होगा। ई और आ यहाँ पर वर्णों की संधि हुई है जिससे मिलकर व्यर्थ शब्द बना है, तैयार हुआ है। प्रश्न नंबर दो सौ सैंतालीस, निर्जन में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है हमें। निर्जन हमारे पास शब्द है, इसमें जो संधि है वो बताना है। स्वर, व्यंजन, विसर्ग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें क्या है? विसर्ग संधि है। नि, नि और जन, तो निर्जन में विसर्ग संधि है। प्रश्न नंबर 248, ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद क्या है? अब हमें ब्रह्मास्त्र एक शब्द दिया गया है, इसमें जो संधि विच्छेद है वो बताना है। ब्रह्म अस्त्र या फिर ब्रह्मा अस्त्र, ब्रह्म अस्त्र, ब्रह्म अस्त्र। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही है, ब्रह्म जमा अस्त्र। ये दो शब्दों से मिलकर जो है यहाँ पर ये स-, ये ब्रह्मास्त्र शब्द तैयार हुआ है, ब्रह्मास्त्र। अब आप देख सकते हैं ब्रह्मा में जो ये आ की मात्रा और यहाँ पे छोटा आ जो है, ये दोनों मिलके इसकी आ की मात्रा बन गई यहाँ पर। तो इस तरीके से हमारा ये संधि विच्छेद है ब्रह्मास्त्र का। ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। प्रश्न नंबर दो सौ उनचास, स्वागतम में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। स्वागतम एक शब्द है हमारे पास, इसमें जो संधि है वो उसका नाम बताना है। यण संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि या फिर वृद्धि संधि। तो इसमें क्या है? यण संधि है। प्रश्न नंबर 250, सूर्योदय में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। तो सूर्योदय एक शब्द है हमारे पास, इसमें जो संधि है वो बताना है। गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि या फिर दीर्घ संधि। तो सूर्योदय एक शब्द है, बहुत ही आसान सा एक उदाहरण है, इसमें हमारे पास गुण संधि है, बहुत ही इजी गुण संधि होता है। आप इसके बहुत सारे उदाहरण लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, आपको चीज़ें समझ में आ जाएँगी, बहुत ही आसान होता है गुण संधि। तो सूर्योदय को देखते ही हम समझ जाते हैं कि इसमें गुण संधि है। प्रश्न नंबर दो सौ इक्यावन, निरुत्तर शब्द का शुद्ध शुद्ध संधि विच्छेद है। नि उत्तर, नी उत्तर, निह उत्तर या निर उत्तर, निह उत्तर। अब आप देखेंगे ये दो ऑप्शन है, नि नि और इसमें उत्तर है, इसमें उत्तर है, तो ये भी ध्यान रखना है, हमें बहुत बारीकियाँ देखनी है ऑप्शन में। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस हिसाब से, नि उत्तर। तो इसमें ये एक विसर्ग संधि का उदाहरण भी है और शुद्ध संधि विच्छेद भी है। तो ये क्या है हमारा विसर्ग संधि भी है। तो इसमें आप और भी चीजें जो है चेक कर सकते हैं, जिससे कि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपका अच्छी प्रिपरेशन होगी आपके एग्जाम्स के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर दो सौ बावन, मनः जमा भाव। अब हमारे पास ये संधि विच्छेद है, इसका प्रॉपर शब्द क्या बनेगा वो बताना है। मनः भाव, मन भाव, मन हयाव, मनोभाव, मनयाव। तो ऑप्शन नंबर सी मनोभाव, देखते ही हमें पता लगता है यहाँ पर और ये किसका उदाहरण है? विसर्ग संधि का भी उदाहरण है साथ में। प्रश्न नंबर दो सौ तिरपन, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विसर्ग संधि है? अभी हमें विसर्ग संधि का उदाहरण देना है। अतएव, नरेंद्र, सज्जन, सदैव। अब आप इन सबके संधि विच्छेद करके देखेंगे, उसके बाद ही आप पता लगा पाएंगे कि जो है इसमें विसर्ग संधि किसमें है। तो अतएव में जो है, अब इसकी जब आप करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा, तो ये विसर्ग संधि के अंतर्गत अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर दो सौ चौवन, निम्नलिखित शब्दों में किसमें व्यंजन संधि है? अब व्यंजन संधि किसमें है? सप्तर्षि, निराधार, सत्कार, हिमालय। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो व्यंजन संधि का उदाहरण है। जब आप इनके संधि विच्छेद करेंगे तो जिस तरीके से संधि विच्छेद करने के बाद ये जिन शब्दों के जुड़ाव से, वर्णों के जुड़ाव से या फिर स्वरों के जुड़ाव से बने हैं शब्द, तो आपको उसके आधार पे पता लग जाएगा कि ये व्यंजन संधि के अंतर्गत आते हैं, स्वर संधि के अंतर्गत आते हैं। तो इससे आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सत्कार शब्द जो है वो व्यंजन संधि के अंतर्गत आता है, ये उसका उदाहरण बनता है। प्रश्न नंबर दो सौ पचपन, आ जमा ई ए स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है? ये स्वर संधि का एक नियम है, ये किस भेद को व्यक्त करता है? दीर्घ संधि को, गुण संधि को, वृद्धि संधि को या फिर यण संधि को? तो ऑप्शन नंबर बी है गुण संधि को बयां करता है ये। प्रश्न नंबर दो सौ छप्पन, अधः गति बराबर अधोगति, ये संधि विच्छेद है और इस संधि विच्छेद से ये जो शब्द बना है वो दिखाया गया है। किस संधि का उदाहरण है? अब ये किस संधि के अंदर अंतर्गत कौन से नियम का पालन करते हुए ये संधि का प्रयोग करते हुए जो है ये शब्द तैयार हुआ है? स्वर, विसर्ग, व्यंजन या फिर गुण। तो हमें साफ पता लग रहा है कि ये विसर्ग संधि का उदाहरण है। प्रश्न नंबर दो सौ सत्तावन, उत्हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? अब आपके पास ये संधि विच्छेद है, अब आपको इससे बना जो शब्द है उसका उदाहरण हमें बताना है, इसमें कौन सा सही ऑप्शन होगा। उत्हार, उत्हार दो शब्द है, उत जमा हार, उतार, आहार, उदार या फिर उद्धार। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही होगा कि ये उत जमा हार, उद्धार। दो सौ अट्ठावन, धातु के कितने भेद होते हैं? पाँच, नौ, दो या फिर छः। ऑप्शन नंबर सी सही है, धातु के दो भेद होते हैं। प्रश्न नंबर दो सौ उनसठ, अन्वय का सही संधि विच्छेद, बहुत ही फेमस उदाहरण है, अक्सर पूछ लिया जाता है। अनु जमा अय, अनु। अब आप देखेंगे इसमें छोटा उ की मात्रा का प्रयोग है, इसमें बड़े उ की। अनु जमा आय, अनु अय, अनु आय। तो ऑप्शन नंबर ए जो है अनु अय, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो अनु है, इसका जो छोटे उ की मात्रा है वो और ये अ, ये मिलकर किस तरीके से जो है एक शब्द बनाते हैं। और स्वर संधि का भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक उदाहरण बन रहा है ये। तो अन्वय का जो सही संधि विच्छेद है वो ये है। अब आप कहेंगे कि इसमें ना दिख रहा है शब्द में और वा दिख रहा है, लेकिन इसके संधि विच्छेद में नहीं दिख रहा। तो ये संधि के नियमों के अंतर्गत चलते हुए जो है इस तरीके से संधि विच्छेद किया जाता है। जब आप इन नियमों को समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अन्वय का संधि विच्छेद इस तरीके से क्यों हुआ है। प्रश्न नंबर 260, यद्यपि में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। यद्यपि हमारे पास एक शब्द है, अब इसमें जो संधि है वो बताना है। इसमें गुण संधि है, अयादि है, यण है या फिर दीर्घ है। तो इसमें यण संधि है, ये यण संधि का एक उदाहरण है। प्रश्न नंबर 261, निम्न निम्नांकित में कौन सा शब्द जो है कृदंत प्रत्यय में से बना है। अब प्रत्यय की बात हो रही है और प्रत्यय में भी प्रकार होते हैं। कृदंत प्रत्यय का उदाहरण कौन सा है इसमें से हमें ये बताना है। रंगीला, बिकाऊ, दुधारू, कृपालु। तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिकाऊ शब्द, ये कृदंत प्रत्यय से बना हुआ उदाहरण है। तो ये बिकाऊ शब्द जो है वो कृदंत प्रत्यय प्रत्यय का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दो सौ बासठ, किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? दिखावा, चढ़ावा, लावा, भुलावा। अब आप देखेंगे इसमें प्रत्यय के आ, से संबंधित जो प्रश्न पूछा गया है कि इसमें आवा जो है वो प्रत्यय नहीं होगा, कोई एक शब्द इसमें से है। और तो प्रत्यय आप सभी को पता है, अगर किसी को नहीं पता है तो प्रत्यय को समझने के लिए आप ऐसे कर सकते हैं, पास है प्रत्यय शुरू होता है और पास है पीछे, यानी जो शब्दों के पीछे लगता है वो प्रत्यय है। तो आप देखेंगे दिखावा, इसमें एक मूल शब्द है दिख, जिसका मतलब होता है देखना, और आवा, ठीक है, चढ़ यानी चढ़ना और आवा, लावा, ये अगर आप इसमें से आवा हटा दे तो सिर्फ सिर्फ ला शब्द बनता है जो कि मूल शब्द नहीं है। और कहीं पे भी अगर आपको प्रत्यय या उपसर्ग जोड़ना है तो उसके लिए आपके पास एक मूल शब्द होना बहुत जरूरी है, तभी आप उसमें उपसर्ग और प्रत्यय जोड़ सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास एक भी मूल शब्द नहीं निकला। भुलावा, अगला ऑप्शन देख लेते हैं। भुलावा में भूल शब्द जो है एक मूल शब्द है जिसका अर्थ होता है भूलना, और इसके पीछे लगा है आवा। तो इन तीनों ही शब्दों में जो है वो आवा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, लेकिन लावा शब्द जो है उसमें नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा वो सही हो जाएगा क्योंकि इसमें प्रत्यय नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा शब्द जो है समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? लोग, गण, वर्ग। तो इस तरीके से, और ऑप्शन नंबर डी जो है प्रेस। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी जो है वो समूहवाचक प्रत्यय में नहीं आता है, तो ये नहीं आता है, हमें ये ध्यान में रखना है। प्रश्न नंबर दो सौ चौंसठ, निम्न से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? विकल, अलक, पुलक, धनिक। तो आपको ये देखना है कि इनमें से ये जो शब्द है इनमें से कौन सा शब्द जो है पूरा ही मूल है या फिर इसमें से किसी में प्रत्यय भी प्रयोग हुआ है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है, इसमें जो धनिक शब्द है इसमें जो है प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। प्रश्न नंबर दो सौ पैंसठ, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है? सागर, नगर, जादूगर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे ले लेते हैं हम, हम अपनी तरफ से। तो हमें यहाँ पे देखना है कि किसमें प्रत्यय लगा हुआ है। सागर, नगर, ये सब एक ओरिजिनल वर्ड है, इसमें ना तो उपसर्ग है ना प्रत्यय है। जादूगर शब्द में जो है यहाँ पर प्रत्यय लगा हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। प्रश्न नंबर दो सौ छियासठ, निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अब उपसर्ग की बात हो रही है, अब उ से या आप इसको आ के फॉर्म में ले ले, आ से आगे हो गया, तो जो शब्दों के आगे लगता है वो उपसर्ग है। और ये उपसर्ग और प्रत्यय दोनों के लिए बातें हैं कि इसके लिए एक मूल शब्द होना बहुत जरूरी है, तभी हम किसी भी उपसर्ग और प्रत्यय का प्रयोग कर सकते हैं। तो हमें अब उपसर्ग बताना है कि कहाँ किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। उपकार, लाभदायक, पढ़ाई, अपनापन। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें जो है वो उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। बाकी जो तीन शब्द हैं लाभदायक, पढ़ाई, अपनापन, इसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। अब आपको ये चेक कैसे करना है, आपको इसमें से एक मूल शब्द पीछे से निकालना है और उसके बाद जो है जो बचेगा वो आपका उपसर्ग है। प्रश्न नंबर दो सौ सड़सठ, निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उपकार, लाभदायक, पढ़ाई, अपनापन। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। प्रश्न नंबर दो सौ अड़सठ, अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है। अनुवाद एक शब्द है, इसमें हमें उपसर्ग ढूंढना है। तो अ, अन, अव, अनु, ऑप्शन नंबर डी इसका सही है क्योंकि अनुवाद में अनु जो है वो एक उपसर्ग है। प्रश्न नंबर दो सौ उनहत्तर, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है हमें। नि, निहि, निर और निरी। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें निरी जो शब्द है वो एक उपसर्ग है। प्रश्न नंबर दो सौ सत्तर, हिंदी में कृत शब्दों की प्रकृत, कृत और कृदंत जो है वो प्रत्यय है, उन प्रत्ययों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पे कृत प्रत्ययों की संख्या पूछी जा रही है, अट्ठाईस, तीस, बयालीस।
पचास। तो कृत प्रत्ययों की जो संख्या है वो बयालीस है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने कुछ प्रश्न किए हैं grammar से संबंधित, हिंदी व्याकरण से संबंधित, जो आपके एग्जाम्स के पर्पज से बहुत ही यूजफुल होने वाले हैं। इसी तरीके से पढ़ते रहें, प्रैक्टिस करते रहें।